इंसान अपने पाप छुपाने के लिए या फिर मैं कहूँ अपने आप को बेगुनाह साबित करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है, कुछ भी कर सकता है। और सिनेमा में तो ये जैसे बहुत आम सी बात है। Murder Mubarak नेटफ्लिक्स पर आ चुकी है और फिल्म के प्रोड्यूसर दिनेश विजन है। दिनेश विजन तो जैसे करण जौहर बन चुके हैं, हर जगह उनका नाम दिख ही जाता है। तो मूवी के लिए मैं कुछ खास एक्साइटेड नहीं था, बट मेरी एक्सपेक्टेशन कहीं ना कहीं छोटी सी थी, क्योंकि मूवी का जो जॉनर है वो है क्राइम सस्पेंस थ्रिलर, जो कि पर्सनली मेरा फेवरेट है। एंड हाँ, मोस्ट ऑफ द मूवीज जो है वो एक्सपेक्टेशंस को डाउनग्रेड कर देती है और उन्हीं में से ये एक मूवी भी आती है। एक्सपेक्टेशंस माने मैं कुछ ज़्यादा ग्रेट एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, मैं बस कुछ डिसेंट सा क्लीन सा एक्सपेक्ट कर रहा था कि काफ़ी सफाई होगी इस मूवी के अंदर। और कहीं ना कहीं कास्टिंग इस मूवी की इतनी बड़ी है कि देख के लगता है शायद मेकर्स के दिमाग में आया होगा कि कुछ स्पेशल कास्टिंग हमें करनी चाहिए क्योंकि ये एक स्पेशल मूवी हो सकती है। तो चलो बात करते हैं स्टोरी की। तो स्टोरी है एक आरडीसी करके क्लब है जिसका नाम है द रॉयल दिल्ली क्लब, जहाँ के सदस्य कुछ ऐसे अमीर लोग हैं, मतलब इतने अमीर लोग जो कि सोशल हायरार्की में सबसे ऊपर का दर्जा रखते हैं और पैसा तो मतलब इतना है कि इज्जत भी ये लोग खरीद सकते हैं पैसे से। तो अब इन्हीं की क्लब के मेंबर का मर्डर हो जाता है जिम के अंदर, और अब ये मर्डर जो है वो इन्हीं क्लब मेंबर्स में से किसी एक ने किया है। अब किसने किया है वो स्टोरी आपको आगे धीरे धीरे रिवील करती चलती है। मूवी के कई सारे सीन्स में हम देखते हैं चीजें काफी वेस्टर्न वाली हमें दिखाने की कोशिश की गई है, जैसे कि घंटी बजाते ही वेटर आ जाना। इस तरह के रेस्टोरेंट में मैं कभी गया नहीं हूँ। तो प्लस मूवी में जितने अच्छे एक्टर्स हैं उतने ही खराब इस मूवी के प्लस इस मूवी के अंदर जितने अच्छे एक्टर्स हैं उतने ही खराब इस मूवी के कैरेक्टर्स हैं, जिन्हें आप बिल्कुल भी सीरियस नहीं लेते। इवन आप क्या ये खुद अपने आप को सीरियस नहीं लेते। शायद मेकर्स इंटेंशनली इन्हें अनलाइकेबल बनाना चाहते हो ताकि आप ये सोचो कि कितने गलीच लोग हैं ये जो मर चुका है कोई और यहाँ रात को मजे कर रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं। तो आखिर ऐसे लोगों को अब भला कौन ही पसंद करेगा। मूवी का स्क्रीन प्ले अच्छा था, बट मूवी की स्टोरी वही एवरेज थी, क्योंकि एक जगह पे सेटल नहीं रहती। कभी किसी कैरेक्टर की स्टोरी पर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है, कभी किसी कैरेक्टर की स्टोरी पर। कई जगह पर ऐसा लगता है कि ये मर्डर की आड़ में अपने पर्सनल मुद्दे जो है वो सुलझा रहे हैं। ये कहानी अपने आप में जेन्युइन है ही नहीं। मतलब मेकर्स किस चीज़ पे ज़्यादा प्रायोरिटी रख रहे हैं वो भी मैं नहीं समझ पा रहा था कि इनका मेन क्या चीज़ है यार। ये मर्डर मिस्ट्री दिखाना चाहते हैं या फिर दिखाना चाहते हैं लव एंगल। अब कई सारे लोग इस चीज़ को प्रेजेंटेशन, स्टोरी टेलिंग ये कहते हैं, बट टिल दी एंड ये सारी चीज़ें बीच में डालकर आप मूवी के मेन सब्जेक्ट से भटक जाते हो। इन दी एंड जब मूवी भी खत्म होती है तब हमें पता चलता है कि इन सब के पीछे का रीजन ही प्यार था।
तो देखो हमारी जो मूवी की स्टोरी है वो तो एवरेज ही है। आ, क्या करेंगे हम मूवी के अंदर एक बड़ी कास्टिंग रखेंगे। कास्टिंग के अंदर क्या करेंगे, अलग अलग कैरेक्टर्स होंगे, कैरेक्टर्स के अंदर हम क्या करेंगे, उनको स्टोरी बिल्ड करके थोड़ी सावधान इंडिया वाली फील दे देंगे। और और हम क, क, करिश्मा कपूर को भी ले लेंगे, ठीक है। अब फिर ऐसा लगेगा कम बैक हो रहा है।
सो ओवरऑल मूवी एवरेज थी, टाइम पास वाली मूवी थी। अगर आप देखना चाहे तो देख सकते हैं। मूवी के अंदर एक दो इंटीमेट सीन और कुछ गालियाँ हैं, बाकी वही नेटफ्लिक्स वाला कंटेंट है तो इतना तो होगा ही। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।